Vivek Agnihotri के निर्देशन में बनी film the Kashmir Files box office पर हर दिन धमाल मचा रही है। कई मील के पत्थर पार करने के बाद अब फिल्म ने अपने नाम एक और रिकॉर्ड कर लिया है। रिलीज के 21 दिनों के बाद भी Vivek Agnihotri की फिल्म बच्चन पांडे और ट्रिपल आर जैसी बिग बजट फिल्मों के सामने बॉक्स ऑफिस पर अपनी पकड़ बनाने में सफल रही है। The Kashmir Files ने दुनिया भर में बॉक्स ऑफिस पर 300 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है। 11 मार्च को रिलीज हुई फिल्म 1990 में हुए कश्मीर विद्रोह के दौरान कश्मीरी हिंदुओं के नरसंहार पर आधारित है। इसमें अनुपम खेर, दर्शन कुमार, Mithun Chakravarty और पल्लवी जोशी मुख्य भूमिकाओं में नजर आते हैं। The Kashmir Files ने यह कलेक्शन वर्ल्ड वाइड किया है। The Kashmir Files को यूएई में बिना किसी कट सेंसर बोर्ड के पास कर दिया गया है। यह फिल्म जल्द ही सिंगापुर में भी रिलीज होगी। भारत में the Kashmir Files अब तक के सबसे बड़े ग्रॉसर में से एक के रूप में उभर कर आ रही है। फिल्म ने 21 दिनों में दो करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। Vivek Agnihotri की फिल्म the Kashmir Files ने 21वें दिन तकरीबन 2 करोड़ रुपए की कमाई की है। बता दें the Kashmir Files की अब तक की सबसे कम कमाई है। वहीं अगर हम सिनेमा घरों में the Kashmir Files के शो की बात करें तो गुरुवार यानी 31 मार्च को the Kashmir Files के शो की केवल तेरह दशमलव छह छह फीसदी सीट से बुक हो पाई थी। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।